कैसे हो आप सब? आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो गाइज़ आज की वीडियोस में हमारा शाम का समय है, अभी कम से कम कोई छः बज रहे हो गए और दिन है आपका सोमवार और हमारे खेती-बाड़ी में अब हमारे खेतों का काम शुरू हो गया है। ये समय हमारा फसल लगाने का होता है, कोई सब्ज़ी लगा रहा है, टमाटर, मिर्च, कोई अदरक। और पिछले साल भी फ्रेंड्स बहुत मेहनत की थी खेती-बाड़ी में, क्योंकि लॉकडाउन भी था, घरों पे ही थे अपने। तो इस बार भी फ्रेंड्स अभी शुरुआत हमने कर ली है। तो इस ये खेत आप जो देख रहे हो, इस पे हमने पहले मटर लगाई थी, लेकिन वो सूख रही थी गर्मी की वजह से, तो हमने निकाल दी। अब हम इस पे इसकी खेत की बुआई करेंगे और उसके बाद इस पे हम अदरक लगाएंगे। तो गाइज़ आज आपको मैं दिखाता हूँ कि हम बुआई अपने tractor से कैसे करते हैं। अब क्योंकि tractor का समय आ गया है, मैक्सिमम लोगों के पास tractor है, कोई ले रहे हैं, किसी ने ले रखे हैं। क्योंकि पहले तो फ्रेंड्स आप जानते हैं कि बैल का समय था, लेकिन आज काफ़ी समय पहले हमने अपने बैल दे दिए थे, तो अब हमने tractor लिया है। तो गाइज़ करते हैं वीडियो को शुरू। तो गाइज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
सर्दियों के बाद हम अपने खेत में पहले खेत की बुआई ये कर रहे हैं। इससे पहले हमने सितंबर अक्टूबर के महीने में बुआई की थी। और ये आप सामने देख रहे हो, ये मटर रखी है, एक हरी हरी सी मटर का ढेर है जो हमने इसमें खेत में पहले लगाई थी, उसको निकाल दिया। और साथ में ये जो सामने आपको दिखाई दे रहे हैं, ये मेरे पापा हैं जो साथ में आए थे। और अभी बारिश होने से मिट्टी थोड़ी हल्की थी, इतनी डस्ट नहीं थी और अच्छी बुआई हो रही थी। अगर काफ़ी सूखा रहता है तो काफ़ी हार्ड हो जाता है बुआई करने के लिए, लेकिन अभी बहुत अच्छी बुआई हो रही थी। हल्की बारिश में बहुत अच्छी बुआई इस tractor से होती है। तो मैं आपको बता दूं, ये tractor हमारे पहाड़ी एरिया के हिसाब से हमने लिया है। इसका वज़न आपका कोई डेढ़ कुंटल के करीब होगा, क्योंकि हमारे पहाड़ी एरिया में ले जाना मुश्किल होता है ऊपर नीचे। और उसके बाद मेरी Wife ने कहा कि मुझे भी tractor चलाना है, वो भी साथ में आई थी, तो उसको मैंने tractor दिया, गियर डाल के उसको दिया सीधे सीधे में, क्योंकि अभी गियर डालना उसे आता नहीं है। ऐसे ही शौक़ में उसने चला लिया। एक अच्छी बात है, क्योंकि हमारे तो पहाड़ी में लोग यहाँ पे लेडीज़ें बैल भी चला लेती है।
जो कि थोड़े मुश्किल होते हैं। ये तो tractor है, हाँ इसमें अगर आप गियर डालने आपको आते हो तो ये भी कोई मुश्किल काम नहीं है, आसान ही है, थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है चलाते टाइम। और ये मेरे दादी जी भी आए थे, जो इसमें पहले मटर थी वो निकाल रहे थे साथ में पहले, उसके बाद मैंने इस खेत की बुआई में साथ साथ में कर रहा था। गाइस हमारे यहाँ पे ये पेट्रोल इंजन, इसमें tractor में जो है ये tractor पेट्रोल इंजन वाला हमने लिया है। मेंटेनेंस इससे आपकी कम रहेगी, डीजल की थोड़ी मेंटेनेंस ज़्यादा रहती है क्योंकि हमारा यूज़ थोड़ा कम ही होता है। और साथ में फिर हमारे पहाड़ी एरिया है, जैसे प्लेन्स में तो आपके बड़े tractor ज़्यादा चलते हैं, जहाँ पे ले जाने की सुविधा की कोई दिक्कत ना हो। हमारे तो यहाँ पे उठा के ले जाना पड़ता है क्योंकि हर जगह प्लेन नहीं है, कहीं कहीं तो चल के जाता है, कहीं कहीं उठा के ले जाना पड़ता है। तो साथ में पापा आए थे तो उन्होंने साथ में मेरी हेल्प कर दी इसको उठाने में, फिर खेत तक पहुंचाया। तो हमारे खेत वैसे नज़दीक ही है, सब ज़्यादा दूर नहीं है। और इसमें बुआई अभी हम दो तीन बार कम से कम करते हैं एक खेत की, खासकर अदरक के लिए। तो गाइज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों के भी इसी तरह से अदरक के लिए करते हैं, आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और आप अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताया करिए।
खेत की बुआई करके फ्री हो गया हूँ बिल्कुल। अब देख सकते हो पूरे खेत की बुआई कर दी है। वो आपको दिखाई दे रहा है जो, उस पर थोड़े लहसुन लगे हैं और धनिया है जो कि एक धनिया हरा होता है, ये दूसरा हम इसको पूरा तैयार होने देंगे। इसमें जब ऊपर धनिया लगेगा, ये सूख के जो मार्केट में आपने देखा होगा सूखा धनिया, वो हम अपना ही निकाल लेते हैं पूरे साल के लिए, हमारे अपना गुजारा पूरा हो जाता है फ्रेंड्स उसमें। तो इसमें मेरा एक डेढ़ घंटा लग गया बुआई करने में। तो अभी फ्रेंड्स इसमें मुझे एक बार और बुआई करनी है क्योंकि अदरक में हम दो तीन बार बुआई करते हैं अदरक लगाने के लिए। बिल्कुल खेत बिल्कुल हल्का होना चाहिए। और जैसे कि आप ये मिट्टी अभी देख रहे हो, इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर है, बिल्कुल सूखी होनी चाहिए मिट्टी। ऐसे हमारे बुजुर्ग कहते हैं कि बिल्कुल सूखी मिट्टी में अदरक लगना चाहिए।
और आपको अदरक वाली वीडियोस भी मैं ज़रूर दिखाऊंगा, अदरक वाला ब्लॉग भी आएगा आपको इस चैनल पे। तो अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और कैसी ये आपको वीडियो लगी तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। तो मिलते हैं किसी एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। अपना कीमती समय देने के लिए, इस वीडियो देखने के लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया।